नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में जो परिसीमन आयोग गठित किया गया था उसने अपनी रिपोर्ट पेश की है और इस रिपोर्ट के पेश करने के बाद उसका विरोध हो रहा है। भाई क्यों विरोध हो रहा है, क्या रीज़न है विरोध होने के, एक तो हम वो चीज़ें देखेंगे। साथ ही साथ परिसीमन आयोग होता क्या है, क्या इसके काम आते हैं, क्या ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संवैधानिक निकाय है, अगर संवैधानिक निकाय है तो इसके अंदर कौन-कौन शामिल होते हैं, मतलब कि इनमें जो परिसीमन आयोग होता है किनको मिलकर ये बनाया जाता है, इन सब इन सब चीज़ों की जो बातें हैं हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। साथ ही साथ इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अभी हाल फिलहाल में जो अपनी रिपोर्ट दी गई है परिसीमन आयोग ने, फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप समझिए परिसीमन आयोग का काम क्या होता है। परिसीमन आयोग का जो काम होता है वो ये होता है कि चुनावी मानचित्र तैयार करना। भाई चुनावी मानचित्र क्या होते हैं? अरे जैसे भारत है, ठीक है, ये भारत हो गया। अब भारत में आपको पता है कि यहाँ केरला हो गया, तो केरला की तो एक बाउंड्री होगी ना, यहाँ पर ये राज्य होते हैं। अब राज्य हो गए, राज्य के अंदर जो है पॉलिटिकल, जैसे अब इस राज्य में से केरल में से मानिए अब मुख्यमंत्री के चुनाव होने, अब मुख्यमंत्री के जो चुनाव होने हैं तो यहाँ पर आपको पता है कि विधानसभा की सीटें निश्चित होती हैं। अब वो विधानसभा की सीटें जो होती हैं वो कैसे निश्चित की जाती हैं, वहां पर कॉन्स्टिट्यूंसी जो है वो बनाई जाती हैं। अब वो बनाने का काम कौन करता है, ये परिसीमन आयोग करता है। भाई ये हो गया निर्वाचन क्षेत्र, जैसे होते हैं ये निर्वाचन क्षेत्र हो गया, इससे एक उम्मीदवार यहाँ से आएंगे, ये एक निर्वाचन क्षेत्र हो गया, इससे उम्मीदवार चुन के आएंगे। भाई यहाँ पर जो रहने वाले जो लोग हैं वो अपने यहाँ से उठे हुए इस उम्मीदवार को ही वोट देंगे, वो दूसरे निर्वाचन क्षेत्र में वोट नहीं दे सकते। तो ये जो होता है निर्वाचन क्षेत्र डिसाइड करता है, यानी चुनावी मानचित्र, पॉलिटिकल मैप जो है वो तैयार करते हैं। अब पॉलिटिकल मैप जो कोई है वो यहाँ पर कोई बाउंड्री तो होती नहीं कि भाई ये जो बाउंड्री है हम कैसे पता चलेगा कि दूसरी निर्वाचन क्षेत्र होता है। ये साइकोलॉजिकल मतलब पता होता है कि हमें इस क्षेत्र के जो यहाँ से हमारा जो निर्वाचन क्षेत्र है वो अलग हो जाता है, तो ये चीजें हमें पता होती हैं। अब क्लियर हुआ, ये एक इमेजिनरी लाइन होती है। तो परिसीमन आयोग का काम क्या होता है, चुनावी मानचित्र तैयार करना, निर्वाचन क्षेत्र तैयार करना कि इस क्षेत्र में से यहां से उम्मीदवार चुने जाएंगे, यहां के जो लोग हैं इस उम्मीदवार को वोट देंगे जो वहां से खड़े होंगे, तो ये काम होता है। तो जम्मू कश्मीर में चुनावी क्षेत्र जो है वो चुनावी मानचित्र तैयार किया गया परिसीमन आयोग के द्वारा। जम्मू कश्मीर में क्यों तैयार किया गया, आपको पता है कि दो हज़ार उन्नीस, पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को जो जम्मू कश्मीर एक राज्य हुआ करता था उसको दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया, जम्मू कश्मीर और एक लद्दाख। जम्मू कश्मीर यानी इसको यूनियन टेरिटरी बना दिया, वैसे दो दोनों को यूनियन टेरिटरी बना दिया, जम्मू एंड कश्मीर को भी एक यूनियन टेरिटरी बनाया और लद्दाख है इसको भी एक यूनियन टेरिटरी बनाया। खैर फर्क क्या था, फर्क यह था कि जो यूनियन टेरिटरी ये जम्मू कश्मीर वाली बनी थी, इसमें मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री को चुना जा सकता है, मुख्यमंत्री को चुना जा सकता है मतलब यहां पर विधानसभा का गठन किया गया, यहाँ पर विधानसभा का गठन किया गया, जैसे पुडुचेरी हो गया और दिल्ली हो गया, ठीक ऐसे ही जम्मू कश्मीर का हो गया। लेकिन यूनियन टेरिटरी जो ये लद्दाख थी, ये बाकी चंडीगढ़ हो गई, इनके तरीके से यूनियन टेरिटरी, यहाँ पर विधानसभा नहीं थी।
क्लियर। अब विधानसभा थी तो ऑब्वियसली यहाँ से मुख्यमंत्री आने, तो यहाँ पर निर्वाचन क्षेत्र तो गठित करना ही, मतलब निर्वाचन क्षेत्र तो उसकी सीमा तो करनी थी, उसका मानचित्र तैयार करना ही था, उसका मैप तैयार करना था, तो इसलिए परिसीमन आयोग की इसके यहाँ पर स्थापना की गई थी, मतलब गठन किया गया था ताकि यहाँ पर जाके वो जम्मू कश्मीर में परिसीमन यानी यहाँ पर निर्वाचन क्षेत्र का वो कर सके। अब ये इसका गठन कब किया गया था भाई? देखिए 2021 जून 2021 में इसकी शुरुआत की गई थी जम्मू कश्मीर में परिसीमन की। क्लियर यहाँ पे। अब आगे चलते हैं। अब थोड़ा बहुत आपको थोड़ा बहुत हिस्ट्री बता देते हैं कि पहले कितनी सीट हुआ करती थी जम्मू कश्मीर में। देखिए पहले शुरुआत में जम्मू कश्मीर जब इसके दो हिस्से नहीं हुए थे तो 87 सीट हुआ करती थी। अब इस 87 में अब कितनी बढ़ा दी? अब बढ़ा इतनी दी है भाई, परिसीमन आया है तो उसने अपनी 7 सीटें बढ़ा दी। 7 सीटें बढ़ाकर कितनी कर दी? 90 कर दी। अरे सर क्या पगला गए हो क्या? 7 सीटें आप इसमें जोड़ोगे तो 87 में 7 जोड़ोगे तो 94 बनता है, आपने तो 90 लिख दिया, ये तो 3 ही बढ़ी। तो समझो जरा, ये जो 87 थे ना, इस 87 को इसमें से 4 जो सीटें थी वो लद्दाख के पास थी। अब लद्दाख तो इससे अलग हो गया, अब भी ऑब्वियसली लद्दाख इससे अलग हो गया, तो इसमें कितनी बची? 83 बची। अब जोड़ो इसमें 7, तो अब 7 जोड़ के 80 बनाए। 4 जो थी वो लद्दाख में थी जब जम्मू कश्मीर पूरा एक राज्य हुआ करता था। 37 किसमें थी? जम्मू में थी। और 46 किसमें थी? कश्मीर के अंदर थी। क्लियर यहाँ पे? तो ये चीजें समझ में आ गई कि 7 कैसे बढ़ी हैं। ओके, अब ये बातें तो आपको मैंने बता दी थी कि 5 अगस्त 2019 को 370 आर्टिकल हटा देने के बाद जो union territory with legislature Jammu Kashmir को बनाया गया और लद्दाख को विदाउट लेजिस्लेचर एक यूनियन टेरिटरी बनाया गया था। क्लियर। अब आगे चलते हैं, थोड़ा बहुत हम बता देते हैं कि इसमें क्या क्या किया गया है। जैसे कि मैंने कहा कि इसमें सीटें बढ़ा दी गई हैं, कितनी? 7 सीटें जो हैं वो बढ़ा दी गई हैं। देखिए 36, 36 किसमें थी? जम्मू में थी। और 46 किसमें थी? कश्मीर में थी। बढ़ाकर कितनी कर दी गई? ये जो 36 वाली है इसमें 6 बढ़ाकर इसको 43 कर दिया गया। ये 46 कश्मीर वाली, इसमें 1 बढ़ाकर 47 कर दिया गया। क्लियर यहाँ पे, यानी एक तरीके से बराबरी ला दिए गए जम्मू में से, और जम्मू और कश्मीर को लगभग सीटों के मामले में बराबर कर दिया गया है। क्लियर। साथ ही साथ इस आयोग ने क्या किया है, जो पुराने जो 28 मतलब कि उन 19 जो विधानसभाएं क्षेत्र थे उनको हटाकर 28 नए निर्वाचन क्षेत्रों का पुनर्गठन किया है। क्लियर। मैप दोबारा से तैयार किया गया है यहाँ पर। अब विरोध हो रहा है, अभी थोड़ा सा सब्र करो, विरोध क्यों हो रहा है अभी समझ जाओगे। अब देखिए ये जो 47 जो है और 46, 47 किसमें है? कश्मीर के अंदर, और 46 किसमें, किसके अंदर है? जम्मू के अंदर। 46 नहीं 43। क्लियर। अरे क्या हो रहा है, 43, मुझसे गड़बड़ हो रही है। 43 जो है वो जम्मू के अंदर है। अब जो 43 है 47 है, अब इसमें और चीजें क्या ऐड कर दी गई, ये जो कश्मीर वाली जो सीट है इसके अंदर एससी कैटेगरी वालों के लिए 7 सीटें जो है वो रिजर्व कर दी गई हैं। एससी हिंदुओं के लिए जो है वो सीटें रिजर्व कर दी गई हैं। सांबा, कठुआ, जम्मू, उधमपुर जो ये बेल्ट में जो निवास करती है वहां पर 7 सीटें वो जो है इनके लिए फिक्स की गई हैं, या फिर कहीं रिजर्वेशन यहाँ पर दिया गया है एससी कैटेगरी को, खासकर एससी के हिंदुओं के लिए। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये चीज हो जाती है। साथ ही साथ अभी समझो थोड़ा बहुत, एक बार बैकग्राउंड बनने दो, फिर बताएंगे कि क्या रीजन है, ये क्यों किया जा रहा है।
43 जो जम्मू में है इसके अंदर जो 9 सीटें हैं वो एसटी कैटेगरी के लिए यहाँ पर रिजर्व कर दी गई हैं। ये चीजें समझ में आ गई। अब यहाँ पर ये तो थी विधानसभा के अंदर कुछ वृद्धि हुई है यहाँ पर। अब लोकसभा के अंदर भी क्या हुआ है क्या कुछ? हाँ देखिए लोकसभा के अंदर देखिए जम्मू कश्मीर में 5 लोकसभा की सीटें आती हैं। 5 लोकसभा की सीटों में से 3 जो है वो कश्मीर के अंदर है और 2 जो है वो जम्मू के अंदर है। अब दो दक्षिण कश्मीर के जो 3 जिले हो गए, एक तो 3 जिलों को मिला दो, और पीर पंजाल की 2 जिले हो गए, पीर पंजाल का कौन से हो गए यहाँ पर? रजौरी और पुंछ, यहाँ पर जो है इनको मिलाकर एक लोकसभा का गठन कर दिया गया, एक लोकसभा की सीट का गठन किया गया है और इस लोकसभा सीट का नाम दिया गया अनंतनाग राजौरी। क्लियर यहाँ पे? तो ये लोकसभा से रिलेटेड होगी। विधानसभा का हमने देख लिया। अब विधानसभा के इसके ऊपर जो है वो बवाल हो रहा है। क्यों हो रही है इसकी आलोचना? देखिए आलोचना जो है परिसीमन आयोग ये निर्वाचन क्षेत्र का मतलब बनाता कैसे है, इसको कोई फॉर्मूला तो होगा ना इसको बनाने का। तो देखिए परिसीमन जो है इसलिए किया जाता है कि आप देखिए कहां पर कोई पेज खाली नहीं है कि मेरे पास, अरे यहाँ नहीं है, चलिए कोई ना यही समझा देते हैं। देखिए परिसीमन आयोग जो है वो जनसंख्या के आधार पर, फॉर एग्जाम्पल, अरे ये क्या मैं कह रहा हूं कि ये एक राज्य है, अब ये एक राज्य और यहां पर भी ये एक दूसरा कलर ले लेते हैं, ये एक और राज्य है। अब ये दोनों साइज में सेम है, दोनों क्या है साइज के अंदर सेम है। अब इस राज्य के अंदर, इस राज्य के अंदर जो है मैं कह रहा हूं कि ये मान लेते हैं कुछ लोग हैं यहां पर, ठीक है, इस राज्य के अंदर भी कुछ लोग हैं, लो भाई। अब यहां पर जनसंख्या जो है वो यहां कम है, लेकिन जनसंख्या जो यहां पर है ये ज्यादा है। तो इससे क्या होगा, यहां पर सीटें जो है वो ज्यादा दी जाएंगी। यहां क्लियर, यहां पे यहां पर जो सीटें हैं जो यहां पर ज्यादा दी जाएंगी। अब सीटें का ज्यादा देने का मतलब क्या है, यहां पर जो है एमपी जो है वो ज्यादा चुनकर आएंगे या एमएलए जो है वो यहां पर ज्यादा चुन के आएंगे। जहां से जितने ज्यादा एमएलए चुन के जाते हैं ना, वहां ज्यादा उनके ऊपर ध्यान फोकस किया जाता है। अभी आपको पता है कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटें आपको पता है 80 हैं। अब 80-80 सीटें हैं तो कहा जाता है कि अगर उत्तर प्रदेश को जितने जीत लिया मतलब वही प्रधानमंत्री बन जाएगा। तो ये जो होती है फिर कहीं वही वही जो जो पार्टी है वही सत्ता के अंदर आ जाएगी। तो यहां पर जिसके अंदर सबसे ज्यादा जो सीटें होती हैं वो डिवाइड, मतलब कि सीटें जो है उसका निर्धारण कैसे किया जाता है सीटों का, जहां पर जितनी ज्यादा जनसंख्या होती है उसके अकॉर्डिंग किया जाता है। अब ऑब्वियसली जनसंख्या का आधार था परिसीमन के आयोग का। अब इसने क्या किया भाई, आपने जो है कश्मीर के अंदर जो है आपने कहा एक सीट का ऊपर बढ़ा दिया। अरे ये हो क्या रहा है, एक मिनट एक मिनट, इसको ना दौरे पड़ जाते हैं कभी कभी। क्लियर चलेगा ना सही? हाँ, तो कश्मीर के अंदर कितनी है 47, पहले कितनी थी 46, आपने कितनी बढ़ा दी, एक बढ़ा दी, ठीक है। अभी भाई जो जो कश्मीर की जो जनसंख्या है वो है 68.88 लाख। भाई कश्मीर की जनसंख्या जो है वो लगभग 70 लाख के नजदीक है। वहीं आपने जम्मू के अंदर सीटें कितनी बढ़ा दी, छह बढ़ा दी, लेकिन उसकी जनसंख्या कितनी है, 53.5 लाख। भाई 50 मतलब कि लगभग लगभग साढ़े तिरपन लाख लोग वहां पर रहते हैं। वहां पर साढ़े तिरपन लाख लोग हैं, वहां आप छह सीट बढ़ा रहे हो, लेकिन सत्तर लाख लोग जहां पर रह रहे हैं आप वहां पर एक सीट बढ़ा रहे हो, ये कहां से हो गया? लेकिन एक्चुअल में होना तो ये चाहिए था ना, जनसंख्या जहां पर है उनका प्रतिनिधित्व वहां पर करो भाई। अरे ये चल नहीं रहा क्या, चल रहा है, ठीक है। अब जो आयोग है उसने तर्क ये दिया है कि देखिए हमने जो है ये जनसंख्या के आधार पर नहीं, थोड़ा बहुत हमने थोड़ा और चीजों को भी लिया है, जैसे वहां पर communication means means of communication कैसे हैं, सुविधाएं कैसी हैं, इन सब चीजों को भी हमने ध्यान रखा है, केवल जनसंख्या का ही नहीं और भी चीजों का हमने ध्यान रखा है। खैर पुनर्गठन, अब साथ ही साथ वहां पर यह भी कहा जा रहा है कि जो आपने जम्मू कश्मीर 2019 ये अधिनियम था, एक तरीके से यही अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। खैर ये तो बोलते ही आ रहे थे कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इसको संविधान, इसको सर्वोच्च न्यायालय के चुनौती दी जा चुकी है, ये बोल, बोलते ही आ रहे हैं। अच्छा ये बात बोली गई है, ये जो आपने किया है परिसीमन आयोग, ये एक तरीके से आपने मनमानी की है, मतलब जिस तरीके से किया जाना चाहिए था जनसंख्या के आधार पर, आपने जनसंख्या के आधार पर किया नहीं, आपने तो ये अपनी तरीके से कर दिया। भाई क्यों कर दिया अब समझो जरा, इसलिए कर दिया 47 जो सीट जो थी जम्मू कश्मीर के अंदर, उसके अंदर तो आपने सात सीटें तो आपने एससी कैटेगरी के लिए रिजर्व कर डाली, वो भी एससी हिंदुओं के लिए। अब यहां पर आपने लगभग लगभग तो सीटें बराबर कर दी हैं, 43, 46 तो यहां पर थी ऑलरेडी थी, लेकिन 43 अब कहां है, जम्मू के अंदर लगभग लगभग बराबर कर डाली। अब जब आपने बराबर कर डाली तो पहले क्या होता था, मुख्यमंत्री जो चुन के आते थे वो कश्मीर में से कश्मीर के जो होते थे वहां से चुन के आते थे, तो जम्मू का हिस्सा रह जाता था, तो जम्मू से कोई बन नहीं पाता था, तो यहां से मुख्यमंत्री बन नहीं पाते थे। अब क्या होगा, मुख्यमंत्री जो है वो जम्मू से भी चुना जाएगा, तो सारा ये ताम झाम जो है वो एक तरीके से जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर से, जम्मू से स्पेशली जम्मू से यहाँ पर इनको प्रतिनिधित्व ज्यादा देना था ताकि यहां से भी मुख्यमंत्री आ सके। यहां पर जो जनसंख्या है वो हिंदू और पंजाबी जो है यहाँ पर ज्यादा पाए जाते हैं, मतलब कि यहाँ पर जनसंख्या इनकी ज्यादा है। क्लियर? आई होप सो आपसे आपको समझ में आ रहा होगा ये ताम झाम क्यों किया गया है, क्यों रिजर्वेशन दी जा रही है, क्यों यहाँ पर सीटें ज्यादा की जा रही हैं। क्लियर? अब आगे तभी तो इन्होंने बोला है कि आपने विवेकाधीन यानी ये मनमानी तरीके से आपने कर डाला, जनसंख्या के आधार पर करना चाहिए था लेकिन जनसंख्या के आधार पर आपने किया नहीं। अब आगे चलते हैं कि परिसीमन के बारे में थोड़ा बहुत हम जान लेते हैं कि परिसीमन होता क्या है। जैसे मैंने बताया कि देखिए परिसीमन का मतलब होता है कि एक क्षेत्र के अंदर, एक राज्य के अंदर सीटों का निर्धारण करने के लिए, मतलब कि निर्वाचित क्षेत्रों का निर्धारण किया जाता है परिसीमन के आयोग के द्वारा। क्यों किया जाता है? देखिए सीधी सी बात है कि आप एक जगह रह रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं मान लेता हूं कि आप राजस्थान के जयपुर में कहीं पर रह रहे होंगे, जयपुर में वहां पर आप किसी को वोट देते हैं तो जनसंख्या, इतनी सारी जनसंख्या है वहां पर, उनको अपनी हर अपनी जो बात है वो विधानसभा तक तो पहुंचा नहीं पाएंगे हर कोई, तो वो क्या करते हैं, अपने लिए एक उम्मीदवार को चुन लेते हैं। अब एक उम्मीदवार चुन लेते हैं तो वो विधानसभा में जाके उनकी जो शिकायतें हैं वो विधानसभा में बोलते हैं और उनकी शिकायतों को वहां पर दूर किया जाता है, सुविधाएं उनको फिर दी जाती हैं। अब सपोज करिए इस यहाँ पर जो है वो जनसंख्या बहुत ज्यादा हो जाती है। अब यहाँ पर बहुत ज्यादा जनसंख्या हो जाती है तो एक जो पहले एमएलए यहाँ से चुन के आते थे उनके लिए अब काम बढ़ गया, भाई किन किन की सुने, बहुत ज्यादा जनसंख्या हो रही है। अब इतना ही क्षेत्र था लेकिन जनसंख्या ज्यादा होगी तो अब यहाँ से एक और एमएलए और बना दिया जाएगा, एक सीट और बना दी जाएगी। अब ये कौन डिसाइड करेगा? यही डिसाइड करता है परिसीमन आयोग कि भाई यहाँ पर जनसंख्या ज्यादा बढ़ रही है, बर्डन ज्यादा है एक एमएलए के ऊपर, तो एक और एमएलए की यहाँ पर सीट हमें निकालनी चाहिए। एमएलए हो गए या एमपी होगी, सीटों का निर्धारण जनसंख्या के आधार पर ही किया जाता है। क्लियर? अब परिसीमन जो आयोग होता है वो एक स्वतंत्र उच्च शक्ति वाला एक पैनल होता है। अब इसमें क्या होता है कि अगर परिसीमन आयोग ने अपने आदेश दे दिए तो वो एक कानून का बल होता है, भाई आप उसको न्यायालय के अंदर चुनौती नहीं दे सकते। क्लियर यहाँ पे। अब मैंने जैसे कहा कि निर्वाचन, ये जो परिसीमन आयोग होता है, निर्वाचन क्षेत्र में क्षेत्रफल को उसकी जनसंख्या के आधार पर, भाई कितनी जनसंख्या है, भले ही मैंने कहा ना इतना था 2001 के अंदर, ठीक है, 2001 में जनसंख्या जनगणना हुई, यहाँ पर परिसीमन हुआ, लेकिन 2011 में आते आते ये जो थी यहाँ पर भीड़ बहुत बढ़ गई, फिर से परिसीमन करना पड़ा। तो यानी एक पिछली जनगणना के, हर जनगणना के बाद परिसीमन लगाया जाता है, परिसीमन आयोग का गठन किया जाता है। तो उसके बाद क्या करते हैं, वो राज्य में जाते हैं, देखते हैं कि जनसंख्या कितनी हो गई है, एमएलए के ऊपर दबाव ज्यादा है काम का, और वहां पर एक एमएलए या एमपी की सीट बना दी जाती है। अगर ज्यादा नहीं है, सही है, तो एमएलए की सीट को कोई इंक्रीज नहीं किया जाता। क्लियर यहाँ पे। तो ये परिसीमन का काम होता है। अब आगे, एक निर्वाचन क्षेत्र की सीमाओं को बदलने के अलावा इस प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप राज्य की सीटों की संख्या में भी परिवर्तन हो सकता है, जैसे कि मैंने कहा। अब साथ ही साथ इसमें एससी कैटेगरी होगी, एसटी कैटेगरी होगी, इनके लिए भी आरक्षण जो है वो परिसीमन आयोग द्वारा गठित मतलब बनाया जाता है। उद्देश्य क्या होता है? उद्देश्य यही होता है कि देखिए मैंने बताया ना, अगर एक क्षेत्र में पहले कम लोग थे और यहां से एक एमएलए या एक एमपी चुन के जाया करता था तो ये तो सबकी बातें ले लेता था, लेकिन जब टाइम बीता, टाइम बीतने के बाद यहाँ पर जो है जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो गई, अब एक एमएलए के ऊपर भार बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, ये नहीं कर पा रहा है इतने लोगों के काम, तो क्या करते हैं, इसी क्षेत्र को, जितना क्षेत्र पहले था उसी क्षेत्र में से एक और एमएलए की सीट निकाल दी जाती है, ताकि अब कुछ लोग जो है वो यहाँ पर आ जाएं और इनको बता दें और ये अपनी जो प्रॉब्लम्स है वो आगे लेके चले जाएं, या एमएलए या एमपी हो गए। तो यही उद्देश्य होता है कि आपका जनसंख्या का जो जनता है उनका प्रतिनिधित्व मतलब कितने लोग, मतलब कि कैसे किया जाएगा, ये डिसाइड किया किया जाता है परिसीमन आयोग के द्वारा। क्लियर।
अब आगे चलते हैं, क्या ये एक संवैधानिक निकाय? बेशक आर्टिकल 82 के तहत परिसीमन अधिनियम लागू किया जाता है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 82 और आर्टिकल 70। आर्टिकल 82 क्या होता है? आर्टिकल 82 बोलता है कि परिसीमन अधिनियम लागू किया जाएगा। कब लागू किया जाएगा? हर जनसंख्या के बाद, हर जनसंख्या मतलब कि जनगणना के बाद, हर जनगणना के बाद परिसीमन आयोग का गठन किया जाएगा। जैसे 2001 की जनगणना हुई तो वहां पर परिसीमन आयोग का गठन किया गया और वहां पर चेक किया गया कि क्या सीटें बढ़ा देनी चाहिए या नहीं बढ़ानी चाहिए। फिर 2011 का 2011 की जनसंख्या जनगणना हुई, फिर दोबारा से परिसीमन आयोग का गठन किया गया और पता लगाया गया कि क्या एमएलए या एमपी की सीटें बढ़ाई जाएं, मतलब सेंट्रल लेवल पे एमपी की और स्टेट लेवल पे एमएलए की, क्या ये सीटें बढ़ानी चाहिए नहीं बढ़ानी चाहिए। देखिए स्टेट लेवल पे बढ़ानी है तो 170 आर्टिकल की जरूरत पड़ती है वहां पर परिसीमन आयोग अधिनियम द्वारा, उसको भी एक क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्र में विभाजित कर दिया जाता है। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्लियर। अब जैसे ही ये 82 आर्टिकल 82 जो है वो परिसीमन अधिनियम लागू होता है तो क्या करते हैं, केंद्र सरकार एक परिसीमन आयोग बना दिए जाता है, परिसीमन आयोग का गठन कर देती है। अब क्या हुआ था, क्या पहले कभी हुआ? बेशक है 1950 से लेके 51 पहला पहला ध्यान रखना, पहला परिसीमन अभ्यास राष्ट्रपति द्वारा निर्वाचन आयोग की मदद से 1950-51 में किया गया था। फिर उसके बाद देखिए, उसके बाद उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बहत्तर और 2002 ये अधिनियम आए। इस अधिनियम के बाद इन इनका मतलब परिसीमन आयोग का गठन किया गया उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ क्या बोलते हैं 1973, तिहत्तर और 2002 इसमें परिसीमन आयोग का गठन किया गया था। अब मैं जैसे मैंने कहा कि हर जनगणना के बाद क्या होता है, परिसीमन आयोग का गठन किया जाता है। गठन कैसे किया जाता है? आर्टिकल 82 के बाद एक अधिनियम लागू हो जाता है जनगणना के बाद, क्लियर। यहाँ पे उसके बाद गठन किया जाता है। अब हर जनगणना के बाद होता है कि हाँ बेशक होता है, कभी मिस हुआ है? हाँ मिस हुआ है ना। 1981 और 1991 ये जब जनगणना हुई थी इसके बाद परिसीमन नहीं किया गया था। तो ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, ओके। अब परिसीमन में कौन कौन होता है? देखिए परिसीमन का जो गठन है वो भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और इसके अंदर कौन कौन शामिल होते हैं? इसके अंदर शामिल होते हैं जो सुप्रीम कोर्ट के जो रिटायर्ड जज होते हैं वो होते हैं, और चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव यानी इलेक्शन कमिश्नर यहाँ पर होते हैं, यहाँ पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। उसके अलावा जिस राज्य में वे गए हुए हैं उस राज्य के संबंधित चुनाव आयुक्त उसके अंदर शामिल होते हैं। अब देखिए परिसीमन की आवश्यकता क्यों है, मैं आपको बता चुका हूं कि देश में विभिन्न भागों में एक ही राज्य के अंदर क्या होता है कि जनसंख्या बढ़ने पर निर्वाचन क्षेत्रों की जनसंख्या में असमान वृद्धि हो जाती है। मतलब एक एमएलए या एक एमपी के ऊपर भार ज्यादा आ जाता है, वो लोगों को नहीं संभाल पा रहे हैं, उनकी परेशानियां नहीं दूर कर पा रहे हैं, तो वहां पर जो है वो एक एमएलए या एक एमपी की सीट इंक्रीज कर दी जाती है ताकि काम जो है वो सही से चल पड़े। क्लियर यहाँ पे।
अब मुद्दे सुनिए, मुद्दे क्या हैं, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है ये। इशू क्या है डिलिमिटेशन से? देखिए इशू ये है कि भाई एक तरफ तो आप बोलते हो भाई भारत में ये बोला जाता है कि परिवार नियोजन करिए, यानी फैमिली को कंट्रोल करिए कि जनसंख्या ज्यादा ना बढ़ने दी जाए। और जहां पर हम बात करें निचले क्षेत्रों में, यानी हमारे दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत में यहाँ पर तो जनसंख्या को बहुत अच्छे से कंट्रोल किया गया। अब जनसंख्या को कंट्रोल किया गया तो इसका फर्क क्या पड़ा? फर्क पड़ा यहाँ पर सीट जो है वो एमएलए की जो या एमपी की जो सीटें हैं वो कम हो गई हैं यहाँ पे। भाई आप एमपी मेन तो चीज है यहाँ पर member of parliament, member of parliament की सीटें यहाँ पर कम है एज कंपेयर टू आप उत्तर प्रदेश में चलिए, उत्तर प्रदेश में 80 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की सीटें हैं, तो ज्यादातर फोकस कहां पर रहेगा? उत्तर प्रदेश में रहेगा। भाई एक तरफ तो आप बोलते हो फैमिली नियोजन करो, मतलब परिवार नियोजन करो, हमने तो परिवार नियोजन किया ना, उसके बदले हमको क्या मिला? सीटें कम हो गई। अब सीटें कम हो गई तो हमारा प्रतिनिधित्व नहीं हो पाएगा, हमारा प्रतिनिधित्व नहीं हो पाएगा। जिनकी जिन्होंने भाई सही ढंग से काम नहीं किया, जिन्होंने जनसंख्या बहुत बढ़नी थी वहां पर, उन्होंने परिवार नियोजन कोई काम, काम ही नहीं किया, आप उनकी सीटें इंक्रीज करे जा रहे हो, उनका प्रतिनिधित्व केंद्र सरकार मतलब कि केंद्र के अंदर बढ़ाए जा रहे हो, लोकसभा के अंदर उनका प्रतिनिधित्व बढ़ाए जा रहे हो। भाई ये चीज तो कैसे होगी? और ये काफी ज्यादा डिबेटेबल इशू रहता है भाई, इस चीज को कंट्रोल कैसे किया जाए। भाई दक्षिण भारत के भी सही जो राज्य हैं वो सही कह रहे हैं कि हमने तो कोशिश की ना, हमने लोगों को शिक्षित किया, लोगों को बताया कि जनसंख्या नहीं बढ़ने देनी चाहिए और वो बढ़ने नहीं दे रहे हैं, लेकिन एक तरफ आप जनसंख्या बढ़ाए जा रहे हो, इससे हमारा प्रतिनिधित्व कम हो रहा है, लेकिन यहां पर प्रतिनिधित्व बढ़ता जा रहा है। और ज्यादातर आप देखते हैं ना कि कहते हैं कि उत्तर भारत की तरफ से ही जो है वो प्रधानमंत्री आ जाते हैं, तो ये चीजें हो जाती हैं यहाँ पर। तो काफी ज्यादा ये कि इशू रहता है, इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। अब इसके अलावा क्या कहा गया, देखिए संविधान ने लोकसभा और राज्यसभा की संख्या में क्रम से देखिए ये फिक्स कर दी है, लोकसभा के लिए 550 और राज्यसभा के लिए 250 सीटें जो है वो यहाँ पर सीमित कर दी गई। और बढ़ती जनसंख्या का प्रतिनिधित्व एक ही प्रतिनिधि द्वारा किया जा रहा है। क्लियर यहाँ पे? तो उम्मीद है कि आप लोगों को परिसीमन आयोग समझ में आया होगा कि भाई कौन से आर्टिकल के तहत आता है, क्या जरूरत होती है, क्या इसके काम होते हैं, क्यों इसका विरोध हो रहा है जम्मू कश्मीर में। आई होप सो ये सब चीज़ें आप लोगों को क्लियर हो गई होंगी। अब क्लियर हो गई होंगी तो मुझे क्लियर करने के लिए, मतलब कि बताने के लिए आपने क्लियर हुई है नहीं हुई है, तो लाइक बटन है वो प्रेस कर दीजिए, मुझे पता चल जाएगा आपको क्लियर हो गई है। साथ ही साथ मोटिवेट कर सकते हैं भाई, मोटिवेट कैसे कर सकते हैं, कोई रुपया नहीं मांग रहा हूँ, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करिए भाई, जो लाल कलर का बटन है उसका रंग उड़ा दो। साथ ही साथ शेयर कर दीजिए, कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। अब पीडीएफ जो है मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में बता ही चुका हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक चैनल का टेलीग्राम चैनल का आपको लिंक मिलेगा, तो वहां से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.